हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. बात करेंगे इस वीडियो में हम लोग TGT PGT 2022 नई भर्ती के बारे में, कब तक ये विज्ञापन आएगा। अभी दो दिन पहले ही युवा मंच के अभ्यर्थी और उनके साथ सैकड़ों छात्रों का एक धरना प्रदर्शन हुआ था उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड पर, और मांग थी सत्ताईस हज़ार पदों पर नया विज्ञापन जल्द से जल्द जारी किया जाए। भीड़ काफ़ी अच्छी खासी थी और यहाँ पर सचिव साहब को बाहर निकलना पड़ा, छात्रों को समझाना पड़ा और उन्होंने कहा कि हम विज्ञापन जल्द निकालेंगे, थोड़ा सा हमें समय दीजिए, हम वेटिंग लिस्ट पर काम कर रहे हैं, समायोजन पर काम कर रहे हैं और ये सारी चीज़ें क्लियर होने के बाद विज्ञापन निकल जाएगा। और पदों की संख्या के बारे में जानकारी ये मिली कि सिर्फ बावन सौ का ही अधियाचन मिला है, इसमें से भी कुछ पद समायोजन में चले जाएंगे क्योंकि नए अधियाचन में ही समायोजन कराया जा रहा है दो हज़ार सोलह अभ्यर्थियों का, और जिन छात्रों का चयन नहीं हो पाया था किसी भी कारण से दो हज़ार इक्कीस वाले अभ्यर्थियों का। तो छात्रों ने ये मांग की कि बाईस हज़ार जो पद हैं तदर्थ शिक्षकों के, उसे इस विज्ञापन में जोड़ा जाए, ताकि मुख्यमंत्री जी ने जो ऐलान किया था जुलाई में ही पिछले साल के सत्ताईस हज़ार पदों पर माध्यमिक शिक्षा विभाग में भर्ती आएगी, तो उतने पदों पर भर्ती आनी चाहिए। छात्रों ने दो दिन का समय भी दिया था कि दो दिन में यदि आपने विज्ञापन नहीं निकाला तो हम फिर से एक बड़ा आंदोलन करेंगे। तो दो दिन में तो कुछ हुआ नहीं। आज काफ़ी बारिश हो रही है, ठंड का मौसम था, इसकी वजह से आज कोई धरना प्रदर्शन तो नहीं हुआ, लेकिन छात्रों की मुलाकात जरूर हुई है और ज्ञापन सौंपा गया है। साथ ही साथ क्या आश्वासन यहाँ पर मिला है, कब तक ये विज्ञापन आ रहा है, इसके बारे में जानकारी मिली है। तो सीधे सीधे देखते हैं हम लोग प्रेस विज्ञप्ति जो युवा मंच ने जारी की है और ज्ञापन भी हम लोग देख लेते हैं जो सौंपा गया है। आज ज्ञापन आपके सामने है, यहाँ पर लिखा गया है अध्यक्ष साहब को पत्र, और इसमें मांग है TGT PGT 2022 का विज्ञापन जल्द से जल्द जारी किया जाए। सबसे पहले इसमें लिखा गया है कि आपके संज्ञान में लाना चाहता हूं कि चार जनवरी को युवा मंच के बैनर तले प्रदर्शन किया गया था और आपसे मुलाकात हुई, जिसमें विज्ञापन के संबंध में आश्वासन दिया गया था कि विज्ञापन के संबंध में संक्षिप्त विज्ञप्ति जल्द जारी हो जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अतः हम श्रीमान जी से आवेदन करते हैं कि आचार संहिता लगने से पहले विज्ञापन जारी करने को लेकर गंभीरता से विचार करें और तत्काल विज्ञापन जारी करें। तो इस पर क्या आश्वासन दिया गया है चयन बोर्ड की तरफ से, आप खुद देख लीजिए। तो सात जनवरी आज के डेट में अभी कुछ देर पहले ये प्रेस विज्ञप्ति जारी हुई है युवा मंच की तरफ से। इसमें लिखा गया है कि युवा मंच प्रतिनिधि मंडल की आज मुलाकात हुई है उप सचिव साहब से और पंद्रह जनवरी तक विज्ञापन निकालने का उन्होंने आश्वासन दिया है। तो यहाँ पर एक अच्छी खबर आ रही है कि पंद्रह जनवरी तक TGT PGT 2022 विज्ञापन निकाले जाने का आश्वासन सीधे सीधे उप सचिव नवल किशोर जी ने दिया है। छात्रों ने यह भी कहा कि बहुत ही जल्द आचार संहिता लग जाएगी, आप कैसे पंद्रह जनवरी के आसपास विज्ञापन निकालेंगे। इस पर सचिव साहब ने कहा कि हमें आचार संहिता से कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, परमिशन हमने ले लिया है, हम विज्ञापन निकाल देंगे। इसमें चीज़ें डिटेल में लिखी गई हैं कि भारी बारिश के चलते चयन बोर्ड पर युवा मंच के पूर्व घोषित आंदोलन को स्थगित करने के बाद पांच सदस्यीय टीम की मुलाकात श्री नवल किशोर जी से हुई। वार्ता में 15 जनवरी तक TGT PGT 2022 विज्ञापन निकालने की उम्मीद जताई गई। बताया गया है कि विज्ञापन के संबंध में चयन प्रक्रिया पहले से ही जारी है, ऐसे में आचार संहिता लागू होने से विज्ञापन जारी करने में कोई समस्या नहीं होगी। हालांकि युवा मंच आशंका जताया कि आचार संहिता के बाद विज्ञापन जारी होने में समस्या पैदा हो सकती है, इसलिए चयन बोर्ड सरकार से यह मांग करे कि चुनाव आयोग से विज्ञापन जारी करने के संबंध में किसी तरह की रोक तो नहीं है और रोक है तो उनसे परमिशन ले लिया जाए। युवा मंच ने कहा कि युवाओं को विज्ञापन के फंसने की आशंका है और इसकी चिंता को दूर किया जाए। वार्ता के पूर्व प्रतियोगी ने चयन बोर्ड विज्ञापन जारी करने तथा शिक्षकों के बाईस हजार पदों को प्रस्तावित विज्ञापन में जोड़ने के लिए नारेबाजी कर आवाज़ बुलंद की। इस दौरान बहुत सारे अभ्यर्थी यहां पर मौजूद रहे। इसके अलावा युवा मंच के अध्यक्ष अनिल सिंह ने कहा कि एडेड माध्यमिक विद्यालयों में मुख्यमंत्री द्वारा 2 जुलाई को सत्ताईस हज़ार पदों पर चयन प्रक्रिया शुरू करने की घोषणा की गई थी, लेकिन इस घोषणा के सापेक्ष चयन बोर्ड के अधिकारियों द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार बेहद कम पदों पर अधियाचन प्राप्त हुआ है, जो चिंताजनक है। इसके अलावा बाईस हज़ार तदर्थ शिक्षकों का ब्यौरा सुप्रीम कोर्ट में दाखिल किया गया है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बावजूद नए विज्ञापन में बाईस हज़ार पदों को जोड़ने में आनाकानी की जा रही है। यदि ये पद नहीं जोड़े गए नए विज्ञापन में तो युवा मंच ने कहा है कि हम सुप्रीम कोर्ट का शरण लेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ कह दिया है कि तदर्थ शिक्षकों को परीक्षा पास करनी होगी, नहीं तो उन्हें नौकरी से निकाल दिया जाएगा। लेकिन सरकार की मेहरबानी की वजह से ये तदर्थ शिक्षक अभी भी अपने पद पर कार्यरत हैं। छात्रों ने कहा है कि इन पदों के नए विज्ञापन में जोड़ा जाए, तदर्थ शिक्षकों को मौका दीजिए, वो परीक्षा दें। यदि वो पास होते हैं तभी वो अपने पद पर बने रहेंगे और यदि वो पास नहीं होते हैं तो फिर उस सीट को आम प्रतियोगी छात्रों को दे दिया जाए। इस संबंध में सुप्रीम कोर्ट ने ये साफ साफ कह दिया है कि परीक्षा पास करना जरूरी होगा। जिस तरह से शिक्षा मित्रों का समायोजन निरस्त कर दिया गया है, उन्हें परीक्षा पास करनी पड़ी तभी वो अपने पद पर बने रहे, नहीं तो उन्हें निकाल दिया गया और एक लाख सैंतीस हज़ार पर भर्ती भी अलग से हो रही है। ऐसा ही यहाँ पर मांग की गई है कि एडेड माध्यमिक विद्यालयों में भी होना चाहिए। युवा मंच ने आरोप लगाया कि प्रबंधकों, जिला विद्यालय निरीक्षकों, चयन बोर्ड व सरकार की मिली भगत से सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद भी तदर्थ शिक्षकों को हटाया नहीं गया है, जो कि नए विज्ञापन में सबसे बड़ी बाधा है। तो जो भी अधियाचन आए हैं वो प्लस बाईस हज़ार पद जोड़ा जाए ताकि एक अच्छे खासे पदों पर विज्ञापन आ सके और पंद्रह जनवरी के आसपास विज्ञापन की आश्वासन दी गई है। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो में बड़ी अपडेट। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.